मेरी आंटी सुनीता अपने दोस्त गैरी और उसके बॉइफ्रेंट संपत के साथ टांस कर रही है और ये मैं अपने काम के दोस्तों के साथ स्वीट डिश खाते हुए और ये हमारी ग्रूप फोटो है वाँ तुमारी आंटी के शादी में अलग-अलगतर है के लोग आए थे बिल्कुल और इससे मुझे याद आया कि तुम मुझे इंटरसेक्शनालिटी के बारे में बता रही थी इंटरसेक्शनालिटी क्या है इंटरसेक्शनालिटी शब डॉक्टर किम्बली क्रेंशों ने दिया था जिससे कि हम अपनी सामाजिक जिंदगी को समझ सके अंतरखंड ऐसी जगा होती है जहां कई चीजे एक साथ आकर मिलती है और इंटरसेक्शनालिटी मतलब कि हम सब की विविद पहचाने एक दूसरी के साथ आकर मिलती है और हमारे व्यक्तित्व को बनाती है और हमारी दुनिया के अनुभव को प्रभावित करती है विविद पहचाने? हाँ, जैसे कि मैं, मैं तुम्हारी सहिली की मम्मी हूँ, मैं एक बहुजन हूँ और एक महिला भी हो सकता है कि बहुजन होने के नाते मुझे नसल भेद का अनुभव करना पड़े और महिला होने के नाते लिंग भेद का भी ये मेरी दो पहचाने हैं जो आपस में आकर मिलती है और मुझे नसल भेद और लिंग भेद दोनों का अनुभव होता है जो कि अलग होता अगर मैं सिर्फ बहुजन होती या सिर्फ महिला मुझे शोशन का सामना करना पड़ेगा या विशेश अदिकार प्राप्त होंगे ये म मेरे पैसे कमाने, नौकरी मिलने, मेरी शिक्षा यहां तक की अच्छी स्वास्त सेवाएं प्राप्त करने को भी प्रभावित कर सकती है अंतर खंडियता से हमें यह समझने में मदद मिलती है कि हर इंसान के अंदर अलग-अलग पहचानों के मिलने से उसको मिलने वाले होने के कारण वे सबसे बहतरीन दॉक्टरों से इलाज करवा सकते है यह फाइदा है लेकिन उन्हें बेटभाव और नसलवाद का सामना करना पड़ सकता है क्यूंकि वे दक्षिन भारत से है और अलपसंख्यत भी है या मेरी सहेली सुन्दृता एक सवरण महिला है एकलमा और हाल में नौकरी से उन्हें निकाल दिया गया उसके साथ नसलवाद नहीं होता यह विशेश अधिकार है लेकिन क्योंकि वो एक महिला है और एकलमा है उन्हें ऐसी नौकरी मिलने में मुश्किल हो रही है जिससे वे अकेले अपने वेतन से अपने बच्चों को पाल सके अकसर उसी काम के लिए पुर्शों को महिलाओं के मुकाबले ज्यादा वेतन मिलता है ये जंडर आधारत भेदभाव है अंतर खंडियता हमें समझाती है कि विभिन्द पहचानों के कारण विशेश अधिकार या ज्यादा दमन्त का सामना करना पड़ता है अगर आपके पा और दूसरे लोगों के लिए जगा बनाने की कोशिश कर सकते हैं थांक्यू आंटी और मुझे अंतर खंडियता समझाने के लिए भी शुक्रिया मैं इस विशेश पर जरूर विचार करूंगा और भेदभाव का सामना करने वाले लोगों का साथ देने की कोशिश करूंगा अच्छा है विने, मुझे कोशी है तुम समझ गए। तो अब शादी के कुछ और फोटो देखें। काफी मज़ेदार लग रहे हैं। ये है प्रयास संस्था की Let's Talk Sexuality वेबसाइट। यहां आप हिंदी और मराठी में वीडियोस देख सकते हैं तथा अंग्रेजी में वीडियोस देखने के लिए Amaze.org पर जाना न भूले।